तो दोस्तों फाइनली जिस घड़ी का आपको बेसब्री से इंतज़ार था वो फाइनली वो घड़ी आ चुकी है और आज इंडिया और पाकिस्तान के बीच Asia cup 2022 का दूसरा मुकाबला खेला जाने वाला। तो Asia cup 2022 के दूसरे मुकाबले में टीम इंडिया और पाकिस्तान की क्या प्लेइंग 11 रहेगी, वहीं वेदर रिपोर्ट क्या कह रही है, दोनों टीमों के बीच head to head record क्या है, पिच रिपोर्ट यहाँ पर कौन से बॉलरों को मदद मिलेगी या फिर बैट्समैन को, मैं इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं डेट टाइमिंग्स एंड वेन्यू की। तो इंडिया बनाम पाकिस्तान के बीच आज यानी कि 28 अगस्त को मुकाबला खेला जाएगा और ये मुकाबला भारतीय समय अनुसार शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होने वाला है और ये मुकाबला दुबई के इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा। वहीं अब बात करते हैं प्लेइंग 11 की। तो टीम इंडिया की playing 11 Rohit Sharma, Lokesh Rahul open करने वाले हैं। तीन नंबर पर विराट कोहली, चार नंबर पर सूर्य कुमार यादव, पांच नंबर पर ऋषभ पंत, छह नंबर पर हार्दिक पांड्या, सात नंबर पर दिनेश कार्तिक या फिर रविचंद्र अश्विन, आठ नंबर पर रविंद्र जडेजा, नौ नंबर पर भुवनेश्वर कुमार, दस नंबर पर अर्शदीप सिंह और ग्यारह नंबर पर युजवेंद्र चहल रहने वाले हैं। वहीं पाकिस्तान की playing 11 Mohammad Rizwan, Babar Azam open करने वाले हैं। तीन नंबर पर फखर जमान, चार नंबर पर खुशदिल शाह, पाँच नंबर पर हैदर अली, छः नंबर पर मोहम्मद नवाज, सात नंबर पर शादाब खान, आठ नंबर पर हारिस रऊफ, नौ नंबर पर नसीम शाह, दस नंबर पर उस्मान कादिर और ग्यारह नंबर पर शहनवाज धनी रहने वाले। कुछ इस प्लेइंग इलेवन के साथ दोनों टीमें मैदान में उतर सकती है। और अब बात करते हैं दोनों टीमों के बीच head to head record की। तो दोनों टीमों के बीच अब तक नौ टी ट्वेंटी मुकाबले खेले गए हैं, जहां नौ टी ट्वेंटी मैचों में से सात में टीम इंडिया ने जीता है, जबकि दो पाकिस्तान टीम ने जीता है। वहीं Asia cup में टोटल चौदह मुकाबला दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं, जिनमें टीम इंडिया ने आठ जीता जबकि पाकिस्तान टीम ने पांच मुकाबला जीता है। और अब बात करते हैं Weather & Pitch Report की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेदर की। तो जैसा कि ये मुकाबला दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम दुबई में खेला जाएगा। दुबई का मौसम सुहाना और गर्म रहेगा और बारिश होने की कोई भी संभावना नहीं है। तापमान 30 से उनतालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। वेदर डॉट कॉम के अनुसार हवा पश्चिम से 10 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से बहेगी।
बारिश होने की कोई भी आशंका नहीं है, तो हमको ये मुकाबला काफ़ी अच्छे से देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट की, तो यहाँ की पिच पूरे खेल में बल्लेबाजों के पक्ष में रहती है। पहली पारी में रन बनाना मुश्किल होता है, लेकिन पिच की मदद के बिना गेंद आसानी से बल्ले पर आ जाने से ये आसान हो जाता। वहीं आपको बता दूं, कल का मुकाबला भी जो खेला गया था अफगानिस्तान और श्रीलंका के बीच, जिनमें पेसर काफ़ी बेहतरीन परफॉर्म किए थे फास्ट बॉलर, और तो इस मुकाबले में भी फास्ट बॉलर काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन कर सकते हैं। तो आप सभी को बता दूं, इस पिच पर टॉस जीतने वाली टीम ज़्यादातर बॉलिंग करने का फैसला लेती है। तो दोस्तों, इंडिया और पाकिस्तान मैच के लिए आप कितना एक्साइटेड हैं और आपको क्या लगता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच कौन सा पेसर होगा जो सबसे ज़्यादा आज विकेट लेने में कामयाब होगा, आप हमें comment करके बता सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। Thank you so much guys for watching this video.